नमस्कार दोस्तों, आज का दिन बिटकॉइन और क्रिप्टो जगत के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी चल रही है मार्केट में, आज भी वो वॉलेटिलिटी बरकरार रहेगी। कौन से वो फैक्टर्स हैं जिसको आज जो इस वॉलेटिलिटी को आज इंपैक्ट करेंगे और आज से आने वाले समय में क्या ट्रेंड जाने वाला है, उस सब ट्रेंड्स के बारे में, उन सारे फैक्टर्स के बारे में हम आज डिटेल में बात करेंगे दोस्तों। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी, तो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप वीडियो को डिटेल में देखिएगा। इथेरियम, मैटिक और करदानो को भी हम कवर करने की कोशिश करेंगे। मेरा नाम है Rohit Sharma, Satoshi Stacker India में आपका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आप टाइम पर वीडियो प्राप्त कर सकें और आपसे ये वीडियोस डिले ना हो, क्योंकि आजकल पल पल बहुत इंपॉर्टेंट है, पल पल में काफ़ी चीज़ें तेज़ी से बदल जाती हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर कल काफ़ी बड़ी एक डाउन वीक हमें देखने को मिली। चालीस, हम ऑलमोस्ट हम बयालीस हज़ार के सपोर्ट को टेस्ट करके आए। हालांकि ये सपोर्ट जो है कुछ मिनट्स या सेकंड्स के लिए ही बरकरार रही, पर वहाँ पर अगर आपने ट्रेड लिया हो तो आप सत्रह परसेंट ऊपर थे। मुझे नहीं लगता किसी ने ट्रेड लिया हो, क्योंकि मैंने भी नहीं लिया और कल की वीडियो में मैंने बल्कि मना किया था कि ऐसे वॉलेटिलिटी को ट्रेड करना जोखिम भरा रह सकता है, खासकर तब जब यहाँ पर दो फैक्टर्स अब प्ले होने वाले हैं दोस्तों। एक तो ये कि अगर हम हमें यहाँ से बरकरार रखना है ऊपर की तरफ का ट्रेंड, तो हमें एक बहुत बड़ी रेजिस्टेंस को ब्रेक करना है जो कि पचास हज़ार पाँच सौ के यहाँ पर बैठी हुई है। इस बड़ी रेजिस्टेंस को ब्रेक करने के बाद ही हम अपना मोमेंटम जारी रख पाएंगे। वो मोमेंटम क्या जारी रहेगा या फिर यहाँ से हमें दोबारा से करेक्शन देखने को मिलेगी, वो सारा डिपेंड करेगा दोस्तों कि यहाँ से किस तरह आज शाम को चीज़ें अनफोल्ड होती हैं। जैसे मैंने आपको बताया, सारी जो फसाद का जड़ है वो यूएस की स्टॉक मार्केट है, एस एंड पी फाइव हंड्रेड। काफ़ी unpredictable crash US stock market में आया और ऐसा नहीं कि एक छोटा मोटा क्रैश, लगातार पांच सेशन से पिछला पूरा हफ्ता स्टॉक मार्केट ब्लीड की है और उसका जो नीजक रिएक्शन है वो बिटकॉइन और क्रिप्टो के प्राइस में देखने को मिला है। ये जो डाउन वीक आई थी, बड़ी सी डाउन वीक, इसने एक बहुत इंपॉर्टेंट हमारे ऑरेंज बॉक्स को टेस्ट किया, जैसा आप यहाँ पे क्लियरली देख सकते हैं। ऑरेंज बॉक्स का तो हमने एक रेड लाइन भी बनाई थी क्योंकि ये सबसे बड़ा एक तरह से हमारा सपोर्ट लेवल था, उसको टेस्ट किया। पर ऐसे समय पर चीज़ें जो है वो फ्री फॉल में जा सकती हैं, पैनिक का माहौल होता है। और स्टॉक मार्केट में सबसे बड़ा क्रैश इस समय आने का क्या कारण है दोस्तों, वो ये है कि यूएस के बड़े-बड़े सीईओज जो है चीज़ें बेच रहे हैं। तो यहाँ से आपको ये ध्यान रखना है कि आज शाम को इस तरह की दोबारा करेक्शन आए, क्योंकि आज यूएस का फ्यूचर्स मार्केट खुलेगा तो डाउ जोन्स और एस एंड पी फाइव हंड्रेड की फ्यूचर्स की बेसिस पे रात को आठ बजे, आठ साढ़े आठ बजे निर्धारित होगा कि मार्केट में और पैनिक है कि नहीं। यहाँ पे हम Lux Algo के बारे में लगातार बात करते आ रहे हैं। अगर आप देखें तो Lux Algo में हमें ऑलमोस्ट तिरसठ हज़ार डॉलर पर एक वार्निंग मिल गई थी सेल की। Lux Algo हमेशा हमारे लिए इफेक्टिव रहा, इसलिए हम ऑलमोस्ट वीक में दो या तीन बार Lux Algo के बारे में बात करते हैं। <clears throat> अगर आप एक बड़े डाउन वीक की बात करें, उसके बाद लगातार सिक्सटी थ्री थाउजेंड के पास डाउन वीक जो पंद्रह नवंबर को आई थी, उसके बाद लगातार हम नीचे गिरे और ऑलमोस्ट बत्तीस पॉइंट नौ परसेंट का करेक्शन हमें Lux Algo ने दिया। तो अब ज़रूरी नहीं है कि Lux Algo के करेक्शन के बाद जो है बाय सिग्नल ना आए, बाय सिग्नल का भी इंतज़ार हमें रहा था <clears throat> बट अनफॉर्चुनेटली अभी तक बाय सिग्नल नहीं आया Lux Algo में। और अगर आप पीछे भी देखें तो जब अक्टूबर के स्टार्टिंग में Lux Algo ने हमें बाय सिग्नल दिया था, उसके बाद भी काफ़ी अच्छा तो यहाँ पर चढ़ाव आया था। तो हम Lux Algo की बाय सिग्नल का वेट करेंगे, यहाँ पर आपसे शेयर करते रहेंगे। अगर आप खुद खरीदना चाहें तो बीस परसेंट का डिस्काउंट आप चैनल के कूपन कोड से ले सकते हैं, जिससे चैनल को मॉनेटरी बेनिफिट मिलता है। अदरवाइज हम लोग आपसे ऑलरेडी ये सब चीज़ें डेली बेसिस पे शेयर करते रहते हैं। अगर आप बड़े ट्रेडर हैं और आपका बड़ा पोर्टफोलियो तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। हमारी ट्रेंड लाइन्स के बारे में बात करते हैं, वो ज़रूरी है क्योंकि इस समय जो जिन ट्रेंड लाइन्स ने हमें सपोर्ट दी थी काफ़ी लंबे समय से, ऑलमोस्ट महीनों से, वो अब रेजिस्टेंस का काम करेगी। तो यहाँ पर ये जो रेड लाइन ड्रॉप करती हुई नीचे की तरफ है, ये करीब करीब अगर आप देखें तो उनचास हज़ार डॉलर से पचास हज़ार डॉलर के बीच में, डिपेंडिंग कि हम कब तक वहाँ पहुँचते हैं। अगर जितना देरी से पहुँचेंगे तो सपोर्ट रेजिस्टेंस जो है नीचे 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 होती रहेगी, तो उतना ही मुश्किल रहता रहेगा। जितना जल्दी ऊपर जाएंगे उतना वो रेजिस्टेंस हमें नज़दीक मिलेगी। और उसी तरीके से अगर हम डेली कैंडल पे देखें तो डेली कैंडल काफ़ी लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव दिखाता है। और जैसे जैसे ट्रेंड लाइन नीचे आती जा रही है तो हमारे लिए रेजिस्टेंस भी जो है वो और कठिन और और निकट होती जा रही है। मतलब जितनी जल्दी हम उनचास हज़ार, पचास हज़ार पाँच सौ को तोड़ेंगे उतना जल्दी हम इस रेजिस्टेंस को सपोर्ट बना पाएंगे। तो इस समय सबसे इंपॉर्टेंट आंकड़ा मेरे जहन में है वो है पचास हज़ार पाँच सौ का, जो लगातार कई जगह पर हमारे लिए सपोर्ट का काम किया है पहले। बहरहाल चलते हैं वीकली टाइम फ्रेम पर। वीकली टाइम फ्रेम में जो लॉगरिथमिक कर्व है उसने वो बहुत इंपॉर्टेंट है, हम उसके नीचे इस समय काफ़ी टेंशन भरा माहौल होता है। ये जो वीकली लॉगरिथमिक कर्व होता है ये बुल साइकिल में काफ़ी इंपॉर्टेंट बेंचमार्क बताता है कि बुल साइकिल चल रही है कि नहीं चल रही है। उसमें भी हमने ये जो है लेवल तोड़ दिया है। यहाँ पर अगर हम देखें two hundred days moving average, two fifty E M A, sorry fifty E M A भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, बुल साइकिल का एक दिशा निर्देश होता है। इस समय फिफ्टी ई एम ए के नीचे हैं, काफ़ी स्ट्रेस भरा माहौल है क्योंकि फिफ्टी ई एम ए अधिकतर आप देखेंगे बुल साइकिल में, लंबी बुल साइकिल्स में, सालों के ट्रेंड में एक अच्छा सपोर्ट दिखाता है। अगर हम weekly E M A fifty weekly E M A के ऊपर हैं तो इसका मतलब बुल रन चालू है इस समय। अनफॉर्चुनेटली हम उसके नीचे, बट ये कब खत्म होगा? आज रात को आप जानते हैं साढ़े पाँच बजे। तो अगर आज रात को साढ़े पाँच बजे हम ये लेवल तोड़ जाते हैं जो तिरपन हज़ार के आसपास है, जो कि बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रहा है, तो बुल रन यानी कि बुल बिल्कुल कंट्रोल में है और यहाँ से हम एक मैसिव वापसी देखें। तो ये लेवल भी आपको देखना है। आज रात को साढ़े आठ बजे स्टॉक मार्केट और रात को साढ़े पाँच बजे ये फिफ्टी ई एम ए जो कि तिरपन हज़ार डॉलर के आसपास है। तो अगर हम आज रात को साढ़े आठ बजे पचास हज़ार के आसपास होते हैं, पचास पाँच सौ पे, और रात को साढ़े पाँच बजे हम तिरपन हज़ार के आसपास होते हैं, तो यहाँ से बहुत ही ज़्यादा अच्छे संकेत हैं। मैं अपना ट्रेड तभी लूँगा, उससे पहले मैं रिस्क को अवॉइड करने वाला हूँ क्योंकि मैं ज़्यादातर शॉर्ट नहीं करता हूँ बिटकॉइन को। इतना प्रिस्टीन एसेट है कि मैं इसको स्टॉक शॉर्ट करना पसंद नहीं करता हूँ। मैं लॉन्ग तब लूँगा जब रात को साढ़े पाँच बजे यानी कि कल सुबह उठने के बाद हमें बिटकॉइन तिरपन हज़ार डॉलर के ऊपर दिखता है। नहीं तो अगला हफ्ता जो है वो वही संकट भरा रह सकता है जैसे वो चलता आ रहा है कि तिरपन हज़ार से हम बार बार गिर के नीचे आते रहेंगे हफ्ते के दौरान। तो बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों एस एन पी फाइव हंड्रेड की। जैसे मैंने आपको पहले बताया पच्चीस नवंबर से लेकर अब तक एस एन पी फाइव हंड्रेड में काफ़ी ज़्यादा बड़ी गिरावट आई है, लगातार गिरावट आई है। हर बार एस एन पी फाइव हंड्रेड ने वापसी की कोशिश की है पर वहाँ से हम नीचे ही जाते जा रहे हैं। तो और काफ़ी ज़्यादा कोरिलेशन S and P five hundred की देखिए, अगर आप ये वाले प्राइस को और बाकी स्टॉक मार्केट के प्राइस को और इंडियन स्टॉक मार्केट को भी और बिटकॉइन के प्राइस को काफ़ी कोरिलेशन है। तो यहाँ पर माहौल नेगेटिव है, जैसे मैंने आपको बताया बड़े बड़े सीईओज अपने खुद की कंपनी के स्टॉक बेच रहे हैं। जेफ बेजोस और एलॉन मस्क ईयर एंड के कारण अपने स्टॉक्स बेच रहे हैं इस समय। अधिकतर वो लोग नहीं बेचते, बट उनको उनके विचार से अगर देखें, उनकी जानिब देखें तो उनका मानना है कि शायद स्टॉक मार्केट का बुल रन जो है खत्म हो गया। अगर हम इसको ऐसे इंटरप्रेट करें कि कोई इतना बड़ा सीईओ अपनी कंपनी के स्टॉक क्यों बेचेगा, तो ये थोड़ा हमें निगाह रखनी पड़ेगी। हमें शॉर्ट टर्म में नहीं चलना है दोस्तों। मेरा हमेशा निष्कर्ष ये रहा है कि हमें आज या कल के बारे में नहीं सोचना, हमें अगले दो महीने के बारे में सोचना है, क्योंकि क्रिप्टो मार्केट में अगर आप आज या कल को देखेंगे तो आप कभी पैसा नहीं बना पाएंगे, आप अपना संयम खो देंगे। जैसे मैंने अभी एक रुपये की भी सेलिंग नहीं की है और देखें तो मेरा पोर्टफोलियो ऑलमोस्ट अगर आप मैं कैलकुलेट करने जाऊँ तो क्लोज टू एक करोड़ रुपए के नेगेटिव में है, मतलब एक करोड़ से नीचे आया है। जो मेरा चार दिन पहले का प्रॉफिट था उस प्रॉफिट में और आज के प्रॉफिट में एक करोड़ का फर्क है। बट फिर भी पैनिक होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव हम देख के चल रहे हैं, वीकली क्लोजिंग्स को देख के चल रहे हैं। अगर आज रात को साढ़े पाँच बजे वीकली क्लोजिंग होती है तिरपन हज़ार से ऊपर, तो सब कुछ वैसा ही नॉर्मल हो जाएगा, आठ दस दिनों में किसी को पता भी नहीं चलेगा। इंपॉर्टेंट है ट्रेंड्स को ध्यान में रखना, और ये बड़ा ट्रेंड मैंने प्रेडिक्ट किया था एथेरियम टू बिटकॉइन रेशो आपके सामने है। अगर आप इस चैनल से पुराने जुड़े हुए हैं तो लाइक करके बताइए कि मैंने ऑलमोस्ट आपको छः परसेंट एथेरियम प्राइस बिटकॉइन का बताया था, और अब इस समय हम आठ परसेंट वाला लेवल तोड़ चुके हैं, ऑरेंज बॉक्स तोड़ चुके हैं। अगर आप जूम इन करके देखें तो इसमें एट पॉइंट थ्री पे है और मेरा टारगेट दस परसेंट से बारह परसेंट का है। तो अगर हम बारह परसेंट यहाँ से जाते हैं तो इथेरियम टू बिटकॉइन पेयर इक्यावन परसेंट बढ़ेगा, और सिर्फ अगर आप इथेरियम में इन्वेस्टेड हैं तो और एक्सपोनेंशियल गेन होगा। और जहाँ से मैंने प्रेडिक्ट किया था वहाँ से ऑलमोस्ट हम बात कर रहे हैं एक सौ दस परसेंट की इथेरियम टू बिटकॉइन पेयर। मैंने छः परसेंट पे बोला था और ये बारह साढ़े बारह परसेंट तक यहाँ से जाना है। कब जाना है? अगले एक दो महीने में जाना है बिल्कुल डेफिनेटली। तो आपको इससे इस ट्रेंड पे भी ध्यान रखना है जो आपको इथेरियम के अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो आपको एक्सपोनेंशियल गेन देगा इथेरियम कंपेयर टू बिटकॉइन। तो ये भी एक अच्छी बेट हो सकती है अगर आप इसमें लॉन्ग टर्म देखना चाहते हैं। मैटिक के बारे में भी हमने एक बेट बोली थी इस क्रैश के आने से बहुत पहले कि ये एक लॉन्ग टर्म ट्रायंगल बन रहा है डेली चार्ट पे, तो उसको हमने ऊपर से तोड़ा और अगर आप देखें तो मैटिक इतना ज़्यादा प्रभावित नहीं हुआ, इतना इतनी बुलिश इस समय मैटिक में दिखाई दे रहा है कि हम उसको ब्रेक करके आए नीचे, बट फिर से उसने उस वेज के ऊपर वाली रेड लाइन को अपना सपोर्ट बना ली। बहुत ही रिमार्केबल मूव है इतने बड़े करेक्शन में जहाँ पर ऑल्ट कॉइन्स काफ़ी ब्लीड होते हैं। अगर आप परसेंटेज में देखें तो आपको लगेगा कि मैटिक बुरा परफॉर्म कर रहा है, बट अगर आप इस ट्रेंड लाइन को देखें तो मेरे विचार से मैटिक ने बाकी अच्छे ऑल्ट कॉइन्स से मुकाबले काफ़ी अच्छा आउट परफॉर्म किया और यहाँ से एक बड़ी रैली की तरफ मैटिक जो है देखने की कोशिश कर रहा है। तो ये काफ़ी एक पॉजिटिव चीज़ मैं इसको लेके चल रहा हूँ। तो बहरहाल पूरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। वीडियो को लाइक करना मत भूलिए क्योंकि इस तरह का और कंटेंट आता रहेगा। अगले एक घंटे में मैं आपको एक और जेम ऑफ ऑल्ट कोईन ला के दूंगा जिसमें आप अर्ली इन्वेस्ट करके दस से सौ गुना प्रॉफिट बना सकते हैं। धन्यवाद, जय हिंद।